देखिए अरविंद जी क्या है, मैं इस वक्त Delhi में हूँ, एएनआई से बात कर रहा हूँ। अरविंद जी क्या है, दो करोड़ की आबादी जान गई है, जिन्होंने उनको धोखे से जिता दिया, जो फ्री वाईफाई का नाम और फ्री पानी, फ्री बिजली, और उसके बाद अचानक 200 पॉइंट के ऊपर नहीं गया मीटर तो एक लंबा सा बिल आता है, फिर बाद में वो पूरा एक साथ वसूल लिया जाता है, फिर ऐसे बहुत सारे इनकी हरकतें हैं, इनकी कुहरकतें हैं, सारी चीज़ें बाहर आ गई हैं। तो Kejriwal जी ये बताएँ नहीं तो ठीक है, Delhi वाले पहली बात उनको खोज रहे हैं कि हमारे मुख्यमंत्री कहाँ हैं, होर्डिंग पर दिखाई देते हैं, जनता के पैसे से पब्लिसिटी करना, होर्डिंग लगाना, ये सब इनकी नीतियाँ थी। उसमें धोखे में आके गफलत में Delhi की जनता ने और ख़ासकर बिहार UP की जनता ने उनको जिताने में मदद की। और वही बिहार UP की जनता के साथ इन्होंने कोरोना काल में क्या किया वो हमारी जनता कभी भूलेगी नहीं और ना इनको माफ़ करेगी। तो ये Uttar Pradesh पर ये धावा बोलने की बात करें, जो भी कर रहे हैं, एक बहुत ही आ, कहते हैं इमेच्योर वाली बातें, बहुत ही जैसे कि कोई एक नहीं पढ़ा लिखा कोई बालक हो उस तरह से बातें। 24 करोड़ की आबादी है, कैसे मोदी जी और योगी जी ने, मुख्यमंत्री जी, प्रधानमंत्री जी ने सर्वस्व वहां लगा दिया। Uttar Pradesh ये जरूर आए, देखें। इन्होंने गोरखपुर का भी जिक्र किया था, जो कि हमको बड़ी हंसी आई और मैं बहुत जोर से हंसा कि गोरखपुर वाले इलाज करने आए, इनको पता ही नहीं कि वहां पर तीन साल में ही, तीन साल के भीतर इनफैक्ट एम्स तैयार हो गया। इतनी सारी मेडिकल सुविधाएं हैं वहां पर, इतने सारे मेडिकल कॉलेजेस हैं और एजुकेशनल हब है, एक बहुत बड़ा सेंटर है गोरखपुर। तो उनको वो सोचना चाहिए कि गोरखपुर को जाने, पहली बात तो सबसे ज़्यादा यात्री वहां से सफ़र कर रहे हैं, हर तरीके से GIDA, industrial area, film city, इतना कुछ वहां पर एक भव्य रूप धारण कर लिया Uttar Pradesh. प्रभु राम की बात तो है ही कि इतना बड़ा मंदिर बन रहा है, तो Uttar Pradesh की ओर ये ना झांकें, इनके लिए होगा, इनकी बची कुची जो भी इनका जो रिस्पेक्ट है वो चला जाएगा। Uttar Pradesh को ये आ, Delhi जैसे जनता को बेवकूफ़ बनाया, वो बनाने के बारे में ना सोचें। ये मेरी एक उनसे गुजारिश है, छोटी सी राय है, क्योंकि बारीकी से हम भी राजनीति को पढ़ रहे हैं और देख रहे हैं। तो ये छोटा सा और ये ओछा सा खेल Kejriwal जी का Uttar Pradesh में इनका दाव बहुत बुरी तरह फ्लॉप होगा। ये मेरी जुबान आप आ, लिख के लीजिएगा, what ever he is planning, बहुत, क्योंकि वहाँ झूठ नहीं चलता। हम लोग बहुत, योगी जी ने रियलिटी में जिलाया है। ऐसे मोदी जी वहाँ सांसद हैं बनारस में, आप आइए देखिए वाराणसी अब कैसे हुआ 2014 और 20 के बीच और कैसे पूरा Uttar Pradesh बदला है। तो वहाँ झूठ की दुकान नहीं चलती, जिसका नाम Uttar Pradesh है। तो झूठ की दुकान वहाँ न लगाने की Kejriwal से हमारी गुजारिश है।
इसके अलावा ओवैसी भी पहुंच रहे हैं Uttar Pradesh, उन्होंने वहां आपके पुराने सहयोगी राजभर से मुलाकात की और जब पूछा गया कि चुनाव लड़ेंगे तो बोले चुनाव ही लड़ूंगा, नाम बदलने नहीं आया हूं। कटाक्ष भी किया कहीं ना कहीं।
देखिए, ओवैसी जी उल्टा भी लटक जाएं Kejriwal जी उल्टा लटक जाएं, Uttar Pradesh तो ये लोग भूल जाएं। मेरी गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, निहोरा बाई लोगन से हमार Ravi Kishan भोजपुरिया जवान के कि भैया उल्टा भी लटक जाइबा पेड़ से, Uttar Pradesh आपको अपनाएगा नहीं। Uttar Pradesh बहुत बुद्धिजीवियों का प्रदेश है और वहां बहुत तरक्की ग्रोथ हो रही है। वहां जात पात की राजनीति से बहुत ऊपर Uttar Pradesh जा चुका है, जो कि आपने प्री इलेक्शन के रिजल्ट में देख लिया। सात में से हम लोग छह सीट लेके आए, जो कि हमेशा सरकार के विरोध में जाता है प्री इलेक्शन, हमेशा जिसको उपचुनाव कहते हैं। तो ये लोग वहां पर हाथ पैर मार लें, गुलाटी खा लें, पेड़ से उल्टा लटक जाएं, ये लोग वहां जीतेंगे नहीं। वहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार भव्य रूप से 2022 में अपनी सरकार दोबारा बनाने जा रही है। पूज्य योगी महाराज जी भव्य रूप से आ रहे हैं और मोदी जी की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार, जैसे प्रभु राम का मंदिर बन रहा है, वैसे 2022 में हमारी सरकार भव्य रूप से और बहुमत के साथ आ रही है।
मेरा आखिरी सवाल है, किसानों का आंदोलन चल रहा है, 20-22 दिन हो गए लगभग, कोर्ट ने भी कहा कि हम एक कमेटी बना देंगे, लेकिन सड़कें जाम है, Uttar Pradesh की हो या हरियाणा पंजाब जाने की हो, उस रोड पर लगातार वो बैठे हुए हैं।
देखिए, पूरा देश भी जान रहा है। मैं किसान का बेटा हूं, किसान भाई बहन, क्योंकि बहनें भी करती हैं। मेरी माँ, मेरे पिताजी नहीं रहे तो अब मेरी माँ किसानी कर रही है। मेरे गांव में जौनपुर केराकत, मैं बहुत पिछड़े गांव से आता हूँ। मैं सबसे कितने लोग अभी हमको देख रहे हैं, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जो जेन्युइन किसान नेता हैं वो आए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, कृषि मंत्री तोमर साहब आप लोगों के लिए खुले दरवाजे रखे हैं। कभी भी हमारे प्रधानमंत्री जी ये नहीं कहा कि ये गीता की बुक है या रामायण लिखा गया, उसमें संशोधन, उसमें इम्प्रूवमेंट्स के चांस। आप राय दें, गडकरी साहब ने भी कहा आप अच्छी राय दें, आप पर राय पर बात करने तैयार हैं। अगर मात्र पंजाब और हरियाणा के किसान खफा हैं, नाराज हैं किसी बात को लेके, आप लोग आए। देश के बाकी किसान भाइयों से हम, मैं अपने क्षेत्र में गोरखपुर में भी मैंने भी सभा की, मैंने भी बात किया, सारे लोग प्रसन्न हैं। ये मैं आपसे कह रहा हूं और इसमें ये नहीं कि मैं, मैं सांसद हूं गोरखपुर का तो अपनी सरकार के लिए बोल रहा हूं, मैं आपको जेन्युइन बात बता रहा हूं, दिल से बोल रहा हूं। बाकी लोग, आप लोग पता करें कौन आपको बरगला रहा है, कौन आपके कंधे का इस्तेमाल कर रहा है, कौन उसके अंदर अपनी कोई रोटी राजनीति छेड़ रहा है, कहाँ विपक्ष इसके अंदर कूद गया, किसानों के अंदर, किसान के अंदर इतनी राजनीति पार्टियां क्यों घुस गई, सारे विरोधी विपक्षी पक्ष क्यों घुस गए, क्या स्वार्थ है, आप लोग का क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है, आप लोगों की आवाज के पीछे कौन सी रियल आवाज है, क्या आपके नेता आपको सही बात पढ़ा रहे हैं, क्या आपके नेता आपको सही बात, जब सरकार आपका इंतजार कर रही है दरवाजा खोल के कि आप आइए, बैठिए, बात करिए, चर्चा करिए, अपनी समस्या बताइए, बाकी पूरे देश में भी किसान है, पूरे देश में तो मेरा हाथ जोड़ के आप सब किसान भाई और बहनों से, सबसे एक किसान का बेटा Ravi Kishan रिक्वेस्ट करता है, निहोरा करता है कि कृपया आप लोग सरकार की बात इस विधेयक को पढ़ें, आप लोग इसको जानें ये क्या है। ये कांग्रेस के ज़माने में भी ये लागू हुआ, तब उन लोगों ने सबने सपोर्ट किया था, शरद पवार साहब ने, एनसीपी ने भी सपोर्ट किया था। अगर आप देखेंगे ये पूरा पास्ट आप इस पार्लियामेंट का उठाएं तो इन लोगों की सरकार की नीतियों में ये सारी चीजें रखी गई थी। बाकायदा चिट्ठी पत्री आदान प्रदान हुआ था कि हम लोग इस तरह से खुला मंडी करेंगे, हम लोग एमएसपी को इस तरह से लागू करेंगे, हम लोग किसान, किसान भाइयों बहनों को आज़ादी देंगे, किसान आज़ाद रहेगा, वो गुलाम नहीं रहेगा किसी बीच मिडल मैन का, बिचौइया का, किसी दलाल का। उसको आज़ाद करेंगे, उसकी ज़मीन, उसकी खेती, उसकी फसल, उसकी मेहनत, उसका खून पसीना वो जाए जिसको बेचे, जो बढ़िया प्राइस दे, सरकार दे, मंडी दे, आम आदमी दे, बाजार का कोई किसान दे, कोई भी दे, लेकिन उसको आज़ाद करें, उसकी कीमत को, उसकी कमाई को दुगनी। हमेशा किसान सत्तर साल से आत्महत्या कर रहा था, तब मोदी जी ने कहा, तब मोदी जी ने बरेली में 2016 के एक भाषण में अपने कहा था कि मैं आने वाले समय में 22 तक इन किसान भाइयों की कमाई को दुगनी करना चाहता हूं। आप लोग सब इतिहास उठाएं, खंगालें, समझें सरकार की, मोदी जी की नीतियां। ये गरीब व्यक्ति प्रधानमंत्री बने, वो कभी गरीब किसान भाइयों के, उनको पता है किसान इस देश की रीढ़ की हड्डी है, उनको कभी कोई डैमेज कोई सरकार, बहुमत वाली सरकार क्यों करेगी? आप जरा सोचिएगा, सरकार का क्या स्वार्थ है, सरकार का इसमें निजी स्वार्थ बताइए क्या है। आपको आज़ादी दी, आप अपना अनाज किसी को भी बेचिए, आपको कहीं नहीं कहा गया कि इस फलाने को बेचिए या इनको बेचिए, इस, इस पर्टिकुलर ए को बेचिए, बी को बेचिए, सी को। सरकार बोली ये अनाज बाबू, ये तोहार खेती, ये तोहार फसल ले जाके ओके जहाँ बेचे के बा ओके बेच दा, अपने हिसाब से बेचा, आज़ाद बाड़ा, तुमको आज़ाद कर दिया गया। ये शब्द याद रखिए, किसान आज़ाद हो गया। अब कौन इनकी आज़ादी को फिर चंगुल में डालना चाह रहा है, कौन इनको शिकंजे में कसना चाह रहा है? मैं सारे किसान भाइयों को बोलना चाह रहा हूं, आप लोग इससे ज़रूर सोचें, कौन आप लोगों को बंदिश में देखना, कौन आप लोगों को सही विधेयक को नहीं पढ़ा रहा। आप लोग विधेयक को पढ़िए, आप लोग नहीं पढ़ रहे हैं तो आप लोगों को कोई और तीन ही लाइन से पढ़ा दिया गया कि नहीं आप लोग का पेट भरा, आप लोगों को और भोजन दिया जा रहा है। नहीं, आप लोग इस विधेयक को पढ़ें कि इसमें पूरे देश के किसान हैं, एक सौ पैंतीस करोड़ की आबादी के किसान हैं, पूरे देश के किसानों का सोचें। बिहार, मैं आप समझ रहे हैं कि खाली पंजाब हरियाणा के अलावा भी पूरे देश में किसान भाई हैं, क्यों कहीं आंदोलन नहीं हो रहा, क्यों सब लोग प्रसन्न हैं, ये बात भी सोचिए ना, क्यों बाकी किसान भाई प्रसन्न हैं।
हर जगह पे किसान है ना, किसान सिर्फ पंजाब हरियाणा में नहीं, तो वो उनका भी आप लोग सोचें, किसान का बेटा मैं भी हूँ, तो किसान दूसरे किसान भाई अच्छा सोच रहे हैं, आप लोग 85% 90% अच्छा सोच रहे हैं, पंजाब हरियाणा के किसान अलग सोच रहे हैं, ये कुछ गणित समझ में नहीं आ रही। तो इसके पीछे स्वार्थ कौन है, कौन सी पार्टियां हैं, इसके पीछे कौन सा देश काम कर रहा है, किसके कौन से देश की फंडिंग काम कर रही है, या आंदोलन को कौन फंड कर रहा है, क्या उसकी मंशा है? देश को जलाना चाहते हैं लोग, देश को बर्बाद करना चाहते हैं, देश को रोक के कई हजार करोड़ का नुकसान किया, देश को रोक दिया गया, सब पूरी एक चिंता का विषय बन गया, रोज टेलीविजन की हेडलाइन बन रहे हैं। तो ये कौन है जो हमारे देश को खत्म करना चाह रहा है? कौन सी विदेशी ताकतें हैं या अंदरूनी ताकतें? ये मेरे सारे किसान भाइयों बहनों को एक किसान का बेटा आज ये सवाल छोड़ता है, आप लोग गौर करिएगा।